दोस्तों सबसे पहले मैं एक नौजवान होने के नाते भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस की जो मौझूदा स्टेरिंग कमिटी है उसने जो संबिधार में एक संसोधन किया है कि पार्टी प्रतिनिधित्व में हर एक अस्तर पर पचास वर्ष से कम उम्र के विक्ति को पचास प्रतिसक तक सीट जो आरक्षित किया गया है मैं इस देश के नौजवानों के बिहाफ पर भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस को कोटी-कोटी धन्यवाद करना चाहता हूँ दोस्तों मैं समझता हूँ कि एक महतपूर्ण रेजिलूशन है महतपूर्ण रेजिलूशन इसलिए है कि आप सब जानते हैं कि भारत दुनिया का सबसे नौजवान देश है दुनिया का हर पाचवा नौजवान कोई न कोई भारतिय है ऐसे वक्त में देश की दशा क्या होगी देश की राजनीती क्या होगी समाज का स्वरूप क्या होगा और हमारे आने वाले भविस्थ का मुस्तक्बिल क्या होगा इसको इस देश का नौजवान तया करेंगे कॉंग्रेस पार्टी ने इस बदलाव को महसूस किया है उसके लिए हम अपने बरिस्ट नित्रित को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं दोस्तों आज जब राइपूर में देश की सबसे पुरानी पार्टी उसका पचास दिवा महादिवेशन हो रहा है तो हमारे सामने कुछ महत्पुर्न सवाल है और उन्ही महत्पुर्न सवालों पर चर्चा करने के लिए यह हमारा डिसकसन हो रहा है यह प्लेनरी सेशन हो रहा है और यहां मैं आपके बीच मوجود हूँ हमारे देश के एकॉनमिक आर्थिक और राजनितिक रेजिलूशन क्या होना चाहिए उसके संबंध में कुछ बातें रखने के लिए सबसे पहली बात तो हमको यह समझना चाहिए देश की अर्थ विवस्था देश के लोगों को अज नजर अंदाज करके नहीं चल सकती है कोई भी ऐसी आर्थिक नीती जिसमें देश के लोगों को नजर अंदाज किया गया है वो आर्थिक नीती देश की आर्थिक नीती नहीं हो सकती है और आज हम जिस मोर पर खड़े हैं हम देख रहे हैं कि नारा देश का लगाया जाता है नाम देश का लिया जाता है और तिजोरियां दोस्त की भड़ी जाती है ऐसी आर्थिक नितियां इस देश के अंदर लाई जा रही है मेरा एक सीधा सवाल है इस देश के हुक्मरानों से कॉंग्रेस पार्थी का एक काम कारिकरता होने के चलते कि ऐसी कौन सी ऐसी निति है कि देश गरीब हो रहा है हमारा आर्थिक आंकरा हमको बताता है कि देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है आज के वक्त में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां बेरोजगारी सर्चर करके बोल नहीं रही है आप तमाम सर्वे उठा करके देख लीजिए लगातार अमीर और गरीब की खाई बढ़ती जा रही है इस देश के संसाधनों पर मुठी भर लोगों का कबजा होता जा रहा है वैसी परिस्थिती में जो देश की संकल्पना है जिसको महात्मा गांधी ने देखा है जिसको मौराना अबुलकलाम आजाद ने देखा है जिसको सुवास चंदर बोस ने देखा है जिसको स्रीमत इंद्रा गांधी ने देखा जिसको चट्गिया राजीव गांधी ने देखा जिसको इस देश की संबिधान ने इस रूप में वर्नित किया है कि देश देश के लोगों से बनता है जब देश देश के लोगों से बनता है तो आप मुझे बताईए कि देश कैसे गरीब हो रहा है और देश के दो चार पूंजी पती कैसे अमीर हो रहे है यह कौन सी ऐसी जादू की छड़ी है जो मौझूदा सरकार चला रही है आप मुझे बताईए कि आम लोगों की आम दनी घटी जा रही है और देश के एक दो पूंजी पती दुनिया के अमीरों की सूची में जाकर के सुमार हो जाते हैं मैं यहां यह बात असपस्ट कर देना चाहता हूँ हमारी पार्टी अमीरों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी पूंजी पतियों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी उद्योग धंधों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी उद्योग पतियों के खिलाफ नहीं है लेकिन हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं जहां आम लोगों के पास रोटी नहीं हो और पधान मंत्री के पास चलने के लिए सारह 8000 करोड का भिमान हो हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं कि इस देश के आम लोगों के हाथ में सिख्षा नहीं हो कलम नहीं हो, स्लेट नहीं हो, कंप्यूटर नहीं हो, मोबाल नहीं हो और इस देश की जो सरकारी संपतियां है BSNL BSNL के बारे में क्या कहा गया BSNL के बारे में कहा गया BSNL का मतलब होता है भाई साहब नहीं लगेगा अरे भाई साहब नहीं लगेगा तो आप मुझे बताईए कि जी ओ धन धना धन कैसे करेगा यह सवाल आज इस देश के सामने खड़ा है सरकार क्या करेगी यह सवाल मैं पूछना चाहता हूँ इस देश के निति निर्माताओं से कि अगर एर इंडिया नहीं होगा जब देश में नहीं होगा एर इंडिया तो आप बताईए क्या करेंगे जोतिरादित सिंधिया जब Air India नहीं होगा, जब Railway नहीं होगा, जब BSNL नहीं होगा, तो मैं कहता हूँ कि इस देश में मंत्री की क्या जरूरत है जब देश में जनता नहीं होगी, तो फिर इस देश में सरकार की क्या जरूरत है जब देश में श्कूल नहीं होगा, अस्पताल नहीं होगे, सरके नहीं होगी तो आप मुझे बताईए कि फिर संसत की क्या जरूरत है इस देश की जो पूरी की पूरी संकल्पना है उस संकल्पना को आज एक बार फिर से कॉंग्रेस के राष्ट्य महाधिवेशन में पुनर विचारित करने की जरूरत है देश का मतलब होता है देश में रहने वाले लोग डीडी नेशनल पर एक कारिक्रम आया करता था नहरू जी की किताब है डिसकबरी ओफ हिंडिया डिसकबरी ओफ हिंडिया के एपिसोड में नहरू जी आम लोगों से पूछते हैं कि बताईए कौन है भारत माता किसको भारत माता कहते हैं भारत माता इस देश में रहने वाले लोग है जब हम भारत माता की जै बोलते हैं तो भारत माता की जै बोलने का मतलब है इस देश के 140 करोड़ लोगों की जै और 140 करोड़ लोगों की जै का मतलब है कि 140 करोड़ लोगों के हाथ में पढ़ाई हो 140 करोड़ लोगों के हाथ में काम हो 140 करोड़ लोगों के लिए रोजगार की बवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए इलाज की विवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए चलने के लिए सरकें हो गारियां हो, रेलवे हो, हवाई जहाज हो और आपने देखा कि देश में कुछ लोग लोकतंत्र को अपनी बपोती समझ लिये हैं अभी जब मैं हवाई के आज की बात कर रहा था तो मुझे दिल्ली एयरपोर्ट याद आ गया दिल्ली एयरपोर्ट पे भारी जो है सिकुरिटी फोर्स आई थी हमारे एक नेता को गिरफ्तार करने के लिए तो मैं दिल्ली में बैठे गवे हुक्मरानों को इस महाधिवेशन के माध्यम से कहना चाहता हूँ आपको मालूम नहीं है भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस का इतिहास आपके पुर्खों ने जिन अंग्रेजों की चापलूसी की थी उन अंग्रेजों से लर करके हमने इस देश को आजादी दिलाई इस बात को याद रखिएगा ना आपके जेल से डरेंगे ना आपके मुकदमे से डरेंगे ना आपकी लाठियों से डरेंगे ना आपकी गोलियों से डरेंगे भारतिया राष्टिय कॉंग्रेस इस देश की पार्टी है और इस देश के हकुक के लिए लड़ती रहेगी इस बात को याद रखिएगा और आज के समय में जो आर्थिक लूट की नीतियां चल रही है कि प्राइवटाइजेशन आफ प्रॉफिट और सुसलाइजेशन आफ लोस फाइदा होगा तो अदानी का और नुकसान होगा तो एलाइसी का यह हम नहीं चलने देंगे इस इस बात को आप याद रखिएगा फाइदा होगा तो प्रणान मंत्री जी के दोस्त का और नुकसान होगा तो इस देश के आम लोगों का पैसा जो SBI में पढ़ा हुआ है उसका यह हम नहीं चलने देंगे इस बात को याद रखिएगा इसी लिए हमारा पॉलिकल और एकॉन इस बात को याद रखिएगा और इंडियन कॉंसिचूशन इस बात को रिजॉल्व करता है वी दपीपल आफ इंडिया और यह जो वी दपीपल आफ इंडिया है इसमें इस देश में रहने वाले वो तमाम लोग चाहें हिंदू हो मुसल्मान हों सिख हो इसाई हो जैन हो पार्सी हो बुद्धिष्ट हो या वैसे भी लोग जो किसी धरम को नई मानते हैं वो सब भारत के लोग हैं और उनके हखूक के लिए उनके अधिकार के लिए कल्यानकारी राज की अब्धार्मा को बचाय रखने के लिए और यही जो पॉलिटिकल रेजिलूशन है कि हम देश के लोगों के बुनियादी सवालों के लिए रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिक्छा, स्वास, सरक, बिजली, पानी और इस देश के संभिधान के लिए संघर्स करते रहेंगे इसी आसा और उम्मीद के साथ आप तमाम सम्म आरत या कॉंग्रेस